नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कोपा का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो कि एग्जाम में आया हुआ रहेगा। तो यह प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है कोपा का, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर ज़रूर बताइएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the name of the computer program that simulates the thought process of human being. Computer program का नाम क्या है जो मनुष्य की विचार प्रक्रियाओं का अनुकरण करता है? ऑप्शन है human logic, expert reason, expert system, personal information, none of the above. देखिए जो कंप्यूटर प्रोग्राम का नाम जो मनुष्य की विचार प्रक्रियाओं का अनुकरण करता है वह हमारा एक्सपर्ट सिस्टम रहता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एक्सपर्ट सिस्टम। दूसरा क्वेश्चन है, if the English philosopher Thomas Hobbes could be called grandfather of artificial intelligence, then who could be called its father. अगर अंग्रेजी दार्शनिक थॉमस हॉब्स को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ग्रैंडफादर कहा जाता है तो फिर किसे इसका पिता कहा जाता है? तो देखिए जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो पिता कहा जाता है यह हम लोग ए एम टर्निंग को कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, ए एम टर्निंग। देखिए मुंबई पोर्ट ट्रस्ट दो हज़ार बारह पंद्रह में आया हुआ क्वेश्चन था, प्रीवियस ईयर का है। तीसरा क्वेश्चन है कि ए एल यू एक control unit S I M D, यानी कि एस I am D का फुल फॉर्म होता है signal instruction stream multiple data stream, architecture द्वारा कितने कंट्रोल होते हैं, ए एल यू कंट्रोल होते हैं? तो देखिए जो ए एल यू कंट्रोल होते हैं इसकी संख्या होती है हमारी कि one or more A L U, एक या एक से अधिक ए एल यूज होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है, देखिए हमारा डी आर डी ओ में दो हज़ार सत्रह में आया हुआ क्वेश्चन है कि natural language understanding is used in, प्राकृतिक भाषा समझ का उपयोग किसमें किया जाता है? ऑप्शन है natural language interface, natural language front end, text understanding system, all of the above, और ई ऑप्शन है हमारा बोथ बी एंड सी। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि प्राकृतिक भाषा समझ का जो उपयोग किया जाता है वह नेचुरल लैंग्वेज इंटरफेरेंस में किया जाता है और नेचुरल लैंग्वेज फ्रंट एंड्स में भी किया जाता है, तो और इसमें टेक्स्ट अंडरस्टैंडिंग सिस्टम में भी किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ the above, यानी कि उपरोक्त जो तीनों हैं यह सभी सही हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। पांचवा क्वेश्चन है, देखिए ये एच एन एल दो हज़ार पंद्रह में आया हुआ क्वेश्चन है, what ability does a computer require in order to pass the standard Turing test.
स्टैंडर्ड ट्यूरिंग टेस्ट पास करने के लिए कंप्यूटर को किस क्षमता की आवश्यकता होती है? ऑप्शन है vision, manipulation of object, reasoning, all of the above, none of the above. तो देखिए जो स्टैंडर्ड ट्यूरिंग टेस्ट होता है उसे पास करने के लिए कंप्यूटर की जो क्षमता होनी चाहिए वह रहता है कि रीजनिंग का। तो यहाँ पे हमारा फाइव का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, रीजनिंग। छठा क्वेश्चन है, in order to protect computer system from virus we use dot dot dot, यानी कि we use which software. Computer को वायरस से प्रोटेक्ट करने के लिए हम किस क्रम के सॉफ्टवेयर का प्रयोग करेंगे? तो देखिए अगर कंप्यूटर को वायरस से प्रोटेक्ट करने के क्रम में हम लोग सॉफ्टवेयर का जो सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं वह सॉफ्टवेयर हमारा रहता है एंटीवायरस। तो एंटीवायरस का होना बहुत ज़रूरी होता है, तो जो कि हर एक कंप्यूटर में होता है, जिसे हम लोग बार बार रिफ्रेश करते हैं और एंटीवायरस में डाला डाला भी जाता है। तो यहाँ पे हमारे आंसर करेक्ट हो जाएगा एंटीवायरस। सातवां क्वेश्चन है, maximum storage space in is available in, मतलब मैक्सिमम स्टोरेज स्पेस किसमें अवेलेबल होता है आपको बताना। ऑप्शन है CD, floppy, ROM, hard disk. तो देखिए जो अधिकतम स्टोरेज स्पेस से उपलब्ध होता है ये हमारा किसमें रहता है, हार्ड डिस्क में रहता है मैक्सिमम स्टोरेज स्पेस। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। ये हमारा ओ एन जी सी में 2019 में आया हुआ क्वेश्चन था। अब आठवां नंबर का क्वेश्चन है कि the base number of octal system is, octal प्रणाली की आधार संख्या कितनी है? तो देखिए जो ऑक्टल होता है, जैसा कि नाम से यह स्पष्ट है कि ऑक्टल है तो इसमें आठ होगा। तो ये हमारा एमपी हाई कोर्ट में आया हुआ क्वेश्चन था, तो इसका यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा आठ। Hexagonal decimal number consist of, hexadecimal संख्या जो होता है यह कितने संख्याओं से मिलकर बना होता है? तो देखिए जो हेक्साडेसिमल संख्या होता है ये हमारा किससे, जीरो से सेवन और ए से एफ इतना मिलकर बना होता है हेक्साडेसिमल। दस नंबर का क्वेश्चन है, the memory device in the third generation computer is, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में memory device dot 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 कौन सी है? तो देखिए ऑप्शन है, मतलब जो तृतीय पीढ़ी की कंप्यूटर थी उसमें जो मेमोरी डिवाइस रहती थी उसमें कौन क्या होता था, वैक्यूम ट्यूब होता था, ट्रांजिस्टर होता था, या इंटीग्रेटेड सर्किट होता था, या वी एल एस I होता था। तो देखिए जो तीसरी तृतीय पीढ़ी की जो कंप्यूटर थी उसमें जो मेमोरी डिवाइस थी उसमें क्या होता था, मेमोरी डिवाइस में हमारा इंटीग्रेटेड सर्किट रहता था। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इंटीग्रेटेड सर्किट हुआ करता था। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, the computer is a part of the firm, computer firm का एक हिस्सा कौन सा है? तो देखिए जो कंप्यूटर फर्म का हिस्सा होता है वह हमारा फिजिकल सिस्टम भी होता है और कॉन्सेप्चुअल सिस्टम दोनों होता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि बोथ ए और बी दोनों हमारे सही हैं। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सी यहाँ पे करेक्ट है, याद रखिएगा।
बारह नंबर क्वेश्चन है, a popular technique for forecasting is. तो फॉरकास्टिंग के लिए चर्चित तकनीकी यानी टेक्निक कौन सी है? ऑप्शन है linear programming, regression analysis, correlation analysis, Monte Carlo और है नन ऑफ द एबव। तो देखिए जो फॉरकास्टिंग के लिए जो चर्चित तकनीकी है वह हमारा रहता है रिग्रेशन एनालिसिस होता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये जूनियर इंस्ट्रक्टर में आया हुआ क्वेश्चन है 2019 में। तेरह नंबर क्वेश्चन है, the three dimension of system integrity do not include. System की प्रामाणिकता यानी कि इंटीग्रिटी के तीन आयाम यानी कि डायमेंशन शामिल नहीं है। तो देखिए कि तीन आयाम में जो शामिल नहीं है वो हमारा कौन सा रहता है, कम कंप्लीटनेस होता है, कंप्लीटनेस होता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा भेल में आया क्वेश्चन है, ट्रेड अप्रेंटिस में आया हुआ क्वेश्चन था, कोपा का है ये। चौदह नंबर क्वेश्चन है हमारा कि एक प्रोग्राम जो खुद को कॉपी करता है और मालिक की अनुमति या जानकारी के बिना कंप्यूटर को संक्रमित कर देता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? ऑप्शन है जावा, फ्लॉपी, वायरस, बॉम्ब। तो देखिए जो वह प्रोग्राम जो खुद को कॉपी करता है और मालिक की अनुमति या जानकारी के बिना कंप्यूटर को संक्रमित कर देता है वह हमारा क्या रहता है, फ्लॉपी रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, फ्लॉपी। देखिए ये डब्ल्यू सी आर जे जबलपुर में आया हुआ क्वेश्चन है, 2012 का था। सब प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन है। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कर दें और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ऐसे वीडियो देखने के लिए। और सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर करते रहें। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, the component that uses battery power to store the configuration information of a computer is known as the. वह घटक जो कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन जानकारी को स्टोर करने के लिए बैटरी पावर का उपयोग करता है वह किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है B I O S, RAM, C M O S, O S. देखिए वह घटक जो कंप्यूटर की कॉन्फ़िगरेशन जानकारी को स्टोर करने के लिए बैटरी पावर का उपयोग करता है वह जाना जाता है सी एम ओ एस के नाम से, सी मॉस के नाम से जाना जाता है। देखिए ये N M D C technician में आया हुआ क्वेश्चन है जो कि 2019 में आया था। ये देखिए ये एन एच पी सी में आया हुआ ट्रेड अप्रेंटिसशिप में आया था, 2018 का क्वेश्चन है। Which of the following is not one of the characteristic of the first generation of computer. निम्न में से कौन सा प्रथम जनरेशन कंप्यूटर की विशेषता नहीं है? ऑप्शन है vacuum tube, integrated circuit, magnetic drum, punched card. तो देखिए जो प्रथम जनरेटर कंप्यूटर की जो विशेषता नहीं है वह हमारा इंटीग्रेटेड सर्किट। इंटीग्रेटेड सर्किट किस आया था? वो तृतीय में आया था। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बाकी वैक्यूम ट्यूब और मैग्नेटिक ड्रम और पंच्ड कार्ड ये सब हमारे प्रथम जनरेशन के कंप्यूटर की विशेषता थी। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, the person credits credited with designing the hardware Harvard Mark first computer is, Harvard Mark first computer को डिजाइन करने के लिए इस व्यक्ति को क्रेडिट दिया जाता है। तो देखिए जो hard हार हार्वर्ड मार्क फर्स्ट कंप्यूटर को जो डिजाइन कर किया था वो कौन थे? एकिन थे। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, एकिन। देखिए ए एच ए एल में आया हुआ क्वेश्चन था। ये देखिए हमारे इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड में आया हुआ क्वेश्चन है 2016 का। Which computer pioneer was also a rear admiral of the US navy? कौन सा कंप्यूटर पायनियर यूएस नेवी का रियर एडमिरल भी था? आप तो देखिए जो पायनियर यूएस नेवी का रियर एडमिरल भी था वह हमारा कौन था? ग्रेस हॉपर था। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ग्रेस हॉपर। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि CD ROM was developed by, CD ROM किसके द्वारा विकसित किया गया था? Option Epson, Philips, Sony, Philips और सोनी। तो देखिए जो सीडी रोम था इसको जिसने विकसित किया था वह सोनी कम थी। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सोनी। इंटेल अस्सी अड़तीस छः वाज डेवलप्ड बाय, इंटेल अस्सी अड़तीस छः द्वारा विकसित किया गया कौन सा था? ऑप्शन है आईबीएम, मैकिंटोश, सी डैक और है माइक्रोसॉफ्ट। तो देखिए जो इंटेल अस्सी अड़तीस छः था ये जो विकसित किया गया था यह आईबीएम द्वारा किया गया था, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन द्वारा किया गया था, आईबीएम द्वारा किया गया था। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, the first fully transistor transistorised computer, तो यानी कि जो पहला पूर्ण ट्रांजिस्टरकृत कंप्यूटर कौन सा था? तो देखिए जो पहला ट्रांजिस्टरकृत कंप्यूटर था वह हमारा कौन था? ट्रेडियक था। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाए। ये हमारे यूपी ट्रिपल एस सी इंस्ट्रक्टर 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। बाईस नंबर का क्वेश्चन है कि hyper threaded P four cable was introduced by, hyper threaded P four cable पेश किया गया था। ऑप्शन है लिनक्स द्वारा, आईबीएम द्वारा, इंटेल द्वारा, केरिक्स द्वारा। तो देखिए जो hyper threaded P four cable पेश किया गया था यह इंटेल के द्वारा पेश किया गया था। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इंटेल। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि सी सी डी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिए जो सी सी डी का फुल फॉर्म होता है ये रहता है चार्ज कपल्ड डिवाइस, यानी कि चार्ज युग्मित डिवाइस, यानी कि चार्ज कपल्ड डिवाइस था। यह हमारा नवल शिपयार्ड टेक्निकल 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है जो कि आई ओ सी एल 2013 में आया हुआ क्वेश्चन था कि एक हज़ार अस्सी पी, सात सौ बीस पी, पाँच सौ छिहत्तर पी, चार सौ अस्सी पी में पी का अर्थ क्या होता है? देखिए आप लोग जो यूट्यूब चला रहे हैं तो ये आप लोग कोई देख रहा होगा तो कोई तीन सौ साठ पी पे देखता, कोई चार सौ अस्सी पे देखता, कोई सात सौ बीस पे, कोई एक हज़ार अस्सी पे देखता होगा। तो वही जो आपको दिख रहा है कोई दो सौ चालीस पे देख रहा होगा इस भी वीडियो को, तो उसमें बताइए जो पी रहता है उस पी का अर्थ क्या होता है, यही आपको बताना है। तो ये जो पी होता है हमारा होता है प्रोग्रेसिव वीडियो, तो प्रोग्रेसिव वीडियो होता है ये पी का मतलब।
25 नंबर क्वेश्चन है, the method of painting each row of video frame from top to bottom is called. Video frame को टॉप से बॉटम तक प्रत्येक रो को पेंट करने की विधि को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है progressive video, interlacing, deinterlacing, reducing. तो देखिए वीडियो फ्रेम को टॉप से बॉटम तक प्रत्येक रो को पेंट करने की विधि को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोग्रेसिव वीडियो बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन है कि डिस्प्ले रेजुलेशन ऑफ उन्नीस सौ बीस गुणे एक हज़ार अस्सी पिक्सल इज कॉल्ड. जो होता है उन्नीस सौ बीस गुणे एक हज़ार अस्सी पिक्सल का रेजुलेशन डिस्प्ले को हम लोग क्या कहते हैं? तो देखिए ये जो रहता है इसे हम लोग बोलते हैं full high definition, F H D बोलते हैं। ये हमारा एस सी सी आर 2019 में आया क्वेश्चन है। 27 नंबर का क्वेश्चन है कि कर्सर को स्क्रीन पर मूव करने में मदद करता है तथा विशेष आइकन को पॉइंट करता है, ये वो कौन सा रहता है? तो देखिए ये वो जो रहता है ये हमारा क्या रहता है, माउस रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाए। ये एम पी व्यापम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए जहाँ पे हम लोग माउस कर्सर को स्क्रीन पर मूव करने में मदद करता है, जो कर्सर रहता है मतलब ऐसे यहाँ पे जो तीर ऐसे रहता है, कंप्यूटर अगर आप लोग चलाए होंगे, हालांकि चलाए तो सभी लोग होंगे, तो यहाँ पे जो ऐसे तीर दिखाता है वही रहता है कर्सर, और इसको हम लोग माउस की सहायता से आगे पीछे ऊपर नीचे जिधर करना रहता है करते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन है, most of the shortcut key are designed to use dot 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 and dot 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 key along with one और टू कैरेक्टर। अधिकांश शॉर्टकट कुंजियों को एक या दो वर्णों के साथ किसके मतलब किसके किसके साथ कुंजी का उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो देखिए जो हम लोग सी कंट्रोल जो होता है और जो आल्ट होता है, इन दोनों के साथ हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारा फंक्शन हम लोग बना लेते हैं, मतलब शॉर्टकट की बना लेते हैं। तो 28 के यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे को, कोई रहता है कंट्रोल सी टी आर एल रहता है, कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट हो जाता है, तो कॉपी हो जाता है, पेस्ट हो जाता है, इसे जो रहता है, और आल्ट में भी ऐसे रहता है। तो ऐसे यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इन दोनों का उपयोग करके हम लोग मल्टीपल शॉर्टकट की बना सकते हैं। 29 नंबर क्वेश्चन है, the series of key named F one dot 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 F twelve are called. जो F one F two F three ऐसे डॉट एफ ट्वेल्व तक रहता है, इसे हम लोग कौन सा की बोलते हैं? तो देखिए एफ मतलब होता है आपका फंक्शन, तो एफ मतलब होता है फंक्शन, मतलब ये होता है हमारा क्या, फंक्शनल की। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, फंक्शनल की होता है। ये फैट 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। 30 नंबर का क्वेश्चन है, the group of number key And basic arithmetic operator placed on the left side of the keyboard is called. Keyboard पर बाएं तरफ रखे गए नंबर की और बुनियादी अंकगणित ऑपरेटर के समूह को हम लोग क्या कहते हैं? तो देखिए जो नंबर रहता है तो ये नंबर वाला हमारा क्या कहलाता है, नंबर पैड कहलाता है। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट होगा, नंबर पैड। ये हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रेस 2015 का आया हुआ क्वेश्चन है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दें और जो भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। 31 नंबर का क्वेश्चन है, द लॉन्गेस्ट या largest button on keyboard is. Keyboard का सबसे लंबा या सबसे बड़ा बटन कौन सा होता है? तो आप लोग अगर देखेंगे कंप्यूटर पे जो कीबोर्ड रहता है, कीबोर्ड पे ऐसे इतना बड़ा लगभग आपको बटन मिल जाएगा या इससे बड़ा ही मिल जाएगा। ये जो हमारा बटन रहता है सबसे बड़ा, ये हमारा स्पेस बार का रहता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, स्पेस बार। ये राजस्थान हाई कोर्ट दो हज़ार पंद्रह, सॉरी दो हज़ार तेरह का वो क्वेश्चन है। 32 नंबर क्वेश्चन है, processor, main memory, R A M, hard disk, C D, D V D drive, C M O S और B I O S chip E T C are housed inside. Processor, main memory, RAM, hard disk, C D या D V D drive, C M O S, B I O S chip आदि किसके अंदर स्थित होते हैं? तो देखिए ये जब हो, सब होते हैं, ये सब क्या होते हैं कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सी पी यू के अंतर्गत ये स्थिर होते हैं, स्थित होते हैं। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। ये देखिए I T I COPA में 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। 33 नंबर क्वेश्चन है जो कि I T I COPA में 2017 का आया हुआ question. All the physical component of a computer are collectively called. Computer के सभी कंपोनेंट को संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? तो देखिए जो कंप्यूटर के सभी कंपोनेंट होते हैं उनको हम लोग संयुक्त रूप से क्या बोलते हैं, हार्डवेयर बोलते हैं। ये है 34 नंबर का क्वेश्चन कोपा का, I T I COPA 2016 का question. Bank store and retrieve core banking transaction using, किसका उपयोग करके कोर बैंकिंग लेन देन और संग्रहित और पुनः प्राप्त कर सकते हैं? ऑप्शन है mobile phone, centralised server computer, tablet computer, micro computer. तो देखिए जिसका उपयोग करके कोर बैंकिंग लेन देन को संग्रहित और पुनः प्राप्त कर सकते हैं, यह हमारा रहता है कि सेंट्रलाइज्ड सर्वर कंप्यूटर से रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। 35 नंबर क्वेश्चन है, the main advantage of computer is. Computer का प्रमुख लाभ क्या है? ऑप्शन है speed, large storage capacity, ease of creating programs for new jobs, all of them. तो देखिए जो कंप्यूटर का लाभ होता है प्रमुख, वो हमारा लाभ रहता है कि स्पीड भी, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी भी, ease of creating program for new job. तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ देम।
कैड का फुल फॉर्म क्या होता है, जो कि आपको पता होगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जो कि आईटीआई कोपा में आया हुआ क्वेश्चन है 2016 का। तो देखिए सीएडी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। तो कंप्यूटर एडेड डिजाइन होता है, आपको भी पता होगा। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कंप्यूटर एडेड डिजाइन। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, कैड स्टैंड्स फॉर, कैड का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए जो कैड का फुल फॉर्म होता है ये हमारा रहता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन, ये तो हो चुका है। अड़तीस नंबर अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, the collection of computer used for online data storage through the internet is called. Computer का समूह जिसका उपयोग इंटरनेट के माध्यम से ऑनलाइन डेटा को स्टोर करने में किया जाता है वह क्या कहलाता है? ऑप्शन है mainframe computer, micro computer, cloud computer, laptop. तो कंप्यूटर का समूह जिसका उपयोग इंटरनेट के माध्यम से ऑनलाइन डेटा को स्टोर करने में किया जाता है यह हमारा कहलाता है क्लाउड कंप्यूटर। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट होगा, क्लाउड कंप्यूटर। एनसीवीटी कोपा में आया हुआ क्वेश्चन है ये 2018 का। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, fourth generation computer use which technology for processing data. चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में डाटा प्रोसेसिंग के लिए किस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है? तो देखिए जो चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर रहता है उसमें जो डाटा प्रोसेसिंग के लिए हम लोग जो टेक्निक यूज करते हैं वह हमारा क्या रहता है कि वी एल एस आई भी रहता है और यू एल एस आई दोनों रहता है। तो यहाँ पे हमारा सी और डी दोनों करेक्ट होगा। ये मुंबई पोर्ट ट्रस्ट 2015 का आया हुआ क्वेश्चन है, यहाँ पे सी और डी दोनों होगा सही, याद रखिएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है कि fourth generation computer used which for input. तो देखिए जो एक कंप्यूटर जिसके पास प्रोसेसिंग पावर अधिक है, जिसका उपयोग साइंटिफिक एक्सपर्ट, यहाँ पे गड़बड़ है, इसे हम लोग छोड़ देते हैं, यहाँ पे इंग्लिश गड़बड़ है, हिंदी देखिए। एक कंप्यूटर जिसके पास प्रोसेसिंग पावर अधिक है, जिसका उपयोग साइंटिफिक रिसर्च एक्सपेरिमेंट के सिमुलेशन, न्यूक्लियर रिसर्च, उच्च शक्ति संख्या क्रंचिंग आदि में किया जाता है, वह हमारा कौन सा कंप्यूटर होता है या वह कंप्यूटर क्या कहलाता है? तो ये हमारा होता है सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर की सहायता से हम लोग जहाँ यूज करते हैं वह कहाँ पे, जहाँ पे एकदम बारीकी से काम होना रहता है, जैसे कि हमारा न्यूक्लियर रिसर्च हो गया, उच्च शक्ति संख्या हो गया, क्रंचिंग हो गया, साइंटिफिक रिसर्च हो गया, एक्सपेरिमेंट सिमुलेशन हो गया, इन सब में हम लोग सुपर कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, third generation computer was created in the year. जो थर्ड जनरेशन का कंप्यूटर था वह किस सन में बनाया गया था? तो ये जो बनाया गया था यह 1965 में थर्ड जनरेशन का कंप्यूटर का निर्माण किया गया था। यह डीआरडीओ में आया हुआ क्वेश्चन है 2017 का। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि लोगारिथम लॉगरिथम वाज इन्वर्टेड बाय। तो देखिए लॉगरिथम किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? तो जो लॉगरिथम था आविष्कार जो था यह जिसके द्वारा किया गया था वो कौन था? जॉन्स नेपियर। तो यहाँ पे हमारे ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, जॉन्स नेपियर द्वारा लॉगरिथम का आविष्कार किया गया था। 43 नंबर क्वेश्चन है, mechanical calculator was invented by. जो मैकेनिकल कैलकुलेटर होता है उसका आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है जॉन नेपियर, एमाउंड एडमंड गुंटूर। तो देखिए जो मैकेनिकल कैलकुलेटर था इसका जो निर्माण किया गया था यह पास्कल के द्वारा किया गया था। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बी पास्कल। आप लोग नाम सुने होंगे, बी पास्कल। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि slide rule was invented by. जो स्लाइड रूल होता है इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए जो स्लाइड रूल था इसका आविष्कार एडमंड गुंटर द्वारा किया गया था या गंटर द्वारा किया गया था। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 45 नंबर क्वेश्चन है कि introduce of the first generation purpose computer which was done by. प्रथम जनरल पर्पज कंप्यूटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए जो जनरल पर्पज के लिए कंप्यूटर पहली बार बनाया गया था यह चार्ल्स बैबेज के द्वारा बनाया गया था। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, चार्ल्स बैबेज। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, the first computer was invented by Charles Babbage was called. Charles Babbage द्वारा आविष्कार किया गया प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या था? तो देखिए जो चार्ल्स बैबेज ने बनाया था उस कंप्यूटर का नाम क्या था? डिफरेंस इंजन था। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, डिफरेंस इंजन। ONGC 2019 में आया हुआ क्वेश्चन था ये। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, what is called father of who is called father of modern computer. Modern computer के फादर किससे कहा जाता है? तो देखिए जो आधुनिक कंप्यूटर का जो पितामह कहा जाते हैं वह कौन है? चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, चार्ल्स बैबेज। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि difference engine used dot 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 for input. Difference engine का प्रयोग किसके इनपुट करने के लिए किया जाता है? तो देखिए जो डिफरेंस इंजन का प्रयोग हम लोग क्या करते हैं, पंच कार्ड इनपुट करने के लिए हम लोग करते हैं डिफरेंस इंजन का प्रयोग। ये हमारा BEL 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। उनचास नंबर क्वेश्चन है जो कि DRDO 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है कि difference engine provided its output through. Difference engine किसके द्वारा आउटपुट प्रदान करता है? तो देखिए जो डिफरेंस इंजन होता है या जिसके द्वारा आउटपुट प्रदान करता है वह हमारा रहता है प्रिंटर भी, कर्व प्लाटर भी रहता है, कार्ड पंचिंग मशीन या बेल भी रहता है। तो यहाँ पर हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ देम।
पचास नंबर क्वेश्चन है, the computer which worked on continuously charging quantities like electricity, water flow etc for input were called. तो वह कंप्यूटर जिसमें इनपुट के लिए लगातार बदलती मात्राओं जैसे इलेक्ट्रिसिटी, जल प्रवाह इत्यादि में कार्य करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? एनालॉग कंप्यूटर बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एनालॉग कंप्यूटर। ये हमारे एन पी सी आई एल चौबीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस का आया हुआ क्वेश्चन था। ये देखिए हमारा R S M S S B में आया हुआ क्वेश्चन है जूनियर इंस्ट्रक्टर दो हज़ार उन्नीस में कि analogue computer was invented by, जो एनालॉग कंप्यूटर था ये किसके द्वारा खोजा गया था? तो एनालॉग कंप्यूटर को जो खोजे थे वह कौन थे? सर विलियम थॉमसन थे। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, विलियम थॉमसन। बावन नंबर क्वेश्चन है कि computers like Colossus were used for German military communication during world war second. द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन मिलिट्री कम्युनिकेशन के लिए कोलोसस जैसे कंप्यूटर का उपयोग किस लिए होता था? तो देखिए जो कम कोलोसस जैसे कंप्यूटर का जो उपयोग होता था यह किस लिए होता था? डिक्रिप्टिंग के लिए होता था। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, theoretical definition of a general purpose computer was provided by, किसके द्वारा जनरल पर्पज कंप्यूटर का थ्योरेटिकल परिभाषा दिया गया था? तो देखिए जो पहली परिभाषा दिए थे थ्योरेटिकल परिभाषा कंप्यूटर का, यह कौन दिए थे? एलन टर्न टरिंग दिए थे, ट्यूरिंग, एलन ट्यूरिंग ने दिया था। चौवन नंबर क्वेश्चन है, the first general purpose computer which fulfilled Turing's definition of a general purpose computing machine was. प्रथम जनरल पर्पज कंप्यूटर था जिसे ट्यूरिंग के जनरल पर्पज कंप्यूटिंग मशीन की परिभाषा को पूरा करता था। तो ये था हमारा एनियक था। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एनियक। ये हमारा टेक्नीशियन दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ क्वेश्चन है। पचपन number question, the first generation computer was called. जो प्रथम जनरेशन का कंप्यूटर था इसे हम लोग क्या कहते थे? तो ये जो था इसे हम लोग एनियक बोलते थे, जो कि हमारा पहले वाला क्वेश्चन है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, which language was used to program first generation computer named ENIAC. प्रथम पीढ़ी एनियक के कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग के लिए किस लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता था? तो इसके लिए हम लोग मशीन लैंग्वेज का प्रयोग करते थे एनियक में कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग के लिए। Second generation computer was created in the year, जो द्वितीय पीढ़ी की कंप्यूटर थी वह किस साल बनाई गई थी? तो ये जो बनाया गया था यह नाइनटीन फिफ्टी नाइन में बनाया गया था। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which name of the set of program and data set to perform different function of computer system. Computer प्रणाली पर विभिन्न कार्य करने के लिए अभीष्ट प्रोग्राम एवं डेटा के सेट को किस नाम से जाना जाता है? हार्डवेयर, प्रोसेसर, सॉफ्टवेयर, वर्चुअलाइजेशन। ये हमारा बी एस एफ में आया हुआ क्वेश्चन है, एच सी रेडियो मैकेनिक। तो देखिए कंप्यूटर प्रणाली पर विभिन्न कार्य करने के लिए अभीष्ट प्रोग्राम एवं डाटा के सेट को हम लोग जिस नाम से जानते हैं वह हमारा है सॉफ्टवेयर। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सॉफ्टवेयर। 59 नंबर क्वेश्चन है, which of the meaning of the word is a collection of program. किस शब्द का अर्थ क्रमादेश यानी कि प्रोग्राम्स का संग्रह है? ऑप्शन है जानकारी, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, कॉम्पैक्ट। तो ये हमारा क्या रहता है? सॉफ्टवेयर रहता है। ट्रेड्समैन 2017 का क्वेश्चन था। 60 नंबर क्वेश्चन है, which of these is not a hardware component. इनमें से क्या एक हार्डवेयर कंपोनेंट नहीं है? Option input device, operating system, CPU, memory device. तो देखिए जो हार्डवेयर अवयव नहीं है वह हमारा क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम क्या हुआ है हमारा हार्डवेयर सिस्टम नहीं है। बाकी इनपुट डिवाइस है, सीपीयू और मेमोरी डिवाइस ये हमारे हार्डवेयर हैं, जबकि ऑपरेटिंग सिस्टम ये हमारा सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ पे हमारा यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम है ये सॉफ्टवेयर है एक तरह का। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये हमारे यूपी ट्रिपल एस सी इंस्ट्रक्टर 2016 में आया वो क्वेश्चन था। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं उन लोग वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। 61 नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not part of a CPU. निम्न में से कौन सा सीपीयू का भाग नहीं है? ऑप्शन है memory unit, arithmetic logic unit, control unit, D है इनपुट यूनिट। तो देखिए कि जो सीपीयू का पार्ट नहीं है वह हमारा क्या है? इनपुट यूनिट, जबकि मेमोरी यूनिट और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट यह हमारा सीपीयू का भाग होता है, जबकि इनपुट यूनिट सीपीयू का भाग नहीं है। यह हमारा टीडीएच अप्रेंटिसशिप 2017 में वो क्वेश्चन था। 62 नंबर का क्वेश्चन है, IC chip used in computer are usually made of. Computer में प्रयोग होने वाली जो आईसी चिप रहती है यह मुख्यतः किस, किसकी बनी होती है? ऑप्शन है लेड से, सिलिकॉन से, क्रोमियम से, गोल्ड से। तो देखिए जो आईसी चिप रहता है कंप्यूटर का वह बनाया जाता है सिलिकॉन से। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा नमल शिपयार्ड टेक्निकल 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। 63 नंबर क्वेश्चन है, which of the following hardware component is the most important to the operation of database management system. निम्न में से कौन सा हार्डवेयर घटक डेटाबेस प्रबंध प्रणाली के प्रचालन में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? ऑप्शन है high resolution video display, printer, high speed large capacity disk, D है प्लाटर। तो देखिए इनमें से जो हार्डवेयर घटक डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली के प्रचालन में सबसे अधिक महत्वपूर्ण रहता है वह रहता है हमारा high speed large capacity disk रहता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये हमारा आई ओ सी एल 2013 में हुआ क्वेश्चन था। 64 नंबर क्वेश्चन है, in a computer the system identifies a file by its. किसी कंप्यूटर में सिस्टम किसी फाइल का पता कैसे लगाता है? ऑप्शन है इसके नाम से, एब्सोल्यूट पाथ से, फाइल ओनर से, इंडोर नंबर से। तो देखिए कंप्यूटर में सिस्टम किसी फाइल का जो पता लगाता है वह उसके नाम से पता लगाता है। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, नाम से पता लगाया जाता है। यह हमारा ई सी I L 2018 में आया हुआ क्वेश्चन था।
पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, the terms A L U C P U input output device retain to A L U C P U input output नामक उपकरण के संबंध शब्दों का संबंध किससे है? ऑप्शन है कंप्यूटर से, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग से, डीजल इंजन से, engineering drawing and orthogonal projection से। तो देखिए ए एल यू यानी कि arithmetic logic unit, central processing unit और इनपुट आउटपुट, ये सब जो उपकरण का संबंध है ये हमारा कंप्यूटर से संबंध रखता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, कंप्यूटर। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, full form of M O S, M O S का पूर्ण रूप क्या है या एम ओ एस का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए एम ओ एस का फुल फॉर्म जो रहता है वह होता है मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। या एम पी व्यापम में आया वो क्वेश्चन है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, in the eighty eighty five microprocessors which of the following is not a maskable interrupt. अस्सी पचासी माइक्रो प्रोसेसर में निम्न में से कौन से एक मास्केबल इंटरप्ट नहीं है? ऑप्शन है T R A P, inter R S T seven point five, R S T six point five. तो अस्सी पचासी माइक्रो प्रोसेसर में जो एक मास्केबल इंटरप्ट नहीं है वह हमारा है टी आर ए पी। तो सिक्सटी सेवन का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, which of the following is a fourth generation programming language. निम्न में से कौन सा चौथी पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषा है? ऑप्शन है C basic, S Q L, Mercury. तो चौथी पीढ़ी का जो कंप्यूटर की भाषा है वह है एस क्यू एल। तो यहाँ पे सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, S Q L. Sixty nine number question है, among the following option the peripheral device is. निम्न विकल्पों में से पेरिफेरल डिवाइस की पहचान करें। ऑप्शन है C P U, printer, A L U, spreadsheet. तो पेरिफेरल डिवाइस जो रहता है यह हमारा है प्रिंटर। प्रिंटर के हमारा पेरिफेरल डिवाइस है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, which among the following are the components of C P U. निम्न में से कौन सा सी पी यू के घटक हैं? तो देखिए जो सी पी यू का घटक रहता है वह हमारा कौन कौन सा रहता है? ए एल यू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट, ये दोनों हमारे क्या हैं? सी पी यू के घटक हैं। ये हमारा राजस्थान हाई कोर्ट दो हज़ार तेरह में आया हुआ क्वेश्चन है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, ये हमारा I T I COPA में आया हुआ क्वेश्चन है, which is not a normal hardware port. कौन सा एक सामान्य हार्डवेयर पोर्ट नहीं? ऑप्शन है display port, H D M I port, ethernet, T C P port. देखिए जो सामान्य हार्डवेयर पोर्ट नहीं है वह हमारा क्या है? टी सी पी पोर्ट हमारा सामान्य हार्डवेयर पोर्ट नहीं है। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा।
बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which of the following stores the program and data currently performed by the CPU. वर्तमान में सीपीयू द्वारा निष्पादित प्रोग्राम और डेटा निम्न में से कौन स्टोर करता है? ऑप्शन है primary memory, auxiliary memory, secondary memory, tertiary memory. ये हमारा आईटीआई कोपा में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए कि वर्तमान में सीपीयू द्वारा निष्पादित प्रोग्राम और डेटा जो स्टोर करता है वह हमारा रहता है प्राइमरी मेमोरी। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, प्राइमरी मेमोरी। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which of the following provides internal storage to the CPU. निम्न में से कौन सीपीयू के आंतरिक भंडार प्रदान करता है? ऑप्शन है register, RAM, register and RAM, hard disk. तो सीपीयू को जो आंतरिक भंडारण प्रदान करता है वह हमारा रजिस्टर रहता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, रजिस्टर। यह हमारा आईटीआई कोपा 2016 में आया हुआ क्वेश्चन था, यह हमारे 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। The program instruction are represented in the binary and stored in the which from which they are fetched, decoded and actuated by the CPU. Program के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और किसमें संग्रहित किया गया है, जिसमें से वे सीपीयू द्वारा प्राप्त डिकोड और निष्पादित किए जाते हैं। Option memory, memory and chip, chip control unit. ये हमारा आईटीआई कोपा 2015 में है वो क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? मेमोरी। कि प्रोग्रामों के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और उसे मेमोरी में संग्रहित किया जाता है, जिससे वे सीपीयू द्वारा प्राप्त डिकोड और निष्पादित किए जाते हैं। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, dot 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 so how operation attributes are linked together and contributes towards releasing the computers. कौन से एक दिखाता है कि कैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है और कंप्यूटर को साकार करने में योग्यता देता है। ऑप्शन है component design, computer architecture, computer working, computer organisation. तो देखिए ये जो रहता है ये रहता है कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन जो रहता है, यह दिखाता है कि कैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है और कंप्यूटर को साकार करने में योगदान देता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, ये हमारा एनसीवीटी कोपा 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। A dot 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 is conceptual design and fundamental operation structure of the computer system. कौन से कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है? ऑप्शन है computer organisation, computer design, computer working, computer architecture. तो जो एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना होती है वह रहता है कंप्यूटर आर्किटेक्चर। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, a device that is connected to a computer but it is not part of the core computer architecture is known as.
एक ऐसा डिवाइस जो कंप्यूटर से कनेक्ट होता है लेकिन कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर का भाग नहीं है, क्या कहलाता है? ऑप्शन है processing device, memory device, peripheral device, onboard device. तो देखिए जो एक ऐसा डिवाइस है जो कंप्यूटर को कनेक्टेड होता है लेकिन कोर कंप्यूटर आर्किटेक्चर का भाग नहीं है, वह हमारा कहलाता है पेरिफेरल डिवाइस। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, पेरिफेरल डिवाइस। ये हमारा एन सी वी टी COPA 2018 में वो क्वेश्चन था। ये हमारा मुंबई पोर्ट ट्रस्ट 2015 में वो क्वेश्चन है। The arithmetic logic unit and control unit together are usually referred to as. A L U और कंट्रोल यूनिट को एक साथ आमतौर पर किसके रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है input unit, processor, storage unit, output unit. तो देखिए अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट को हम लोग साथ साथ में हम लोग अगर देखा जाए तो इसे हम लोग प्रोसेसर के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, प्रोसेसर। 79 नंबर क्वेश्चन है, which of the following statement is wrong. कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। पहला है कि there is limited storage capacity in the secondary memory compare to main memory, यानी कि मुख्य मेमोरी की तुलना में जो गौण मेमोरी में सीमित भंडारण क्षमता होती है। दूसरा है कि D R A M is slower than S R A M, तो डी रैम और एस, एस रैम से जो धीमी होती है। तो इसमें कौन सा कथन सही होगा यह आपको बताना है। नहीं, इसमें पूरा कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। तो देखिए जो कथन गलत है ये है कि पहला गलत है, जो पहला है ये हमारा गलत है जबकि दूसरा हमारा सही है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, केवल पहला गलत है दूसरा सही है। 80 नंबर क्वेश्चन है, which of the following statement are correct. कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो देखिए पहला है कि access to primary memory is more than the access time of secondary memory. Second है कि for the same storage capacity D RAM is cheaper than S R A M. निम्न में से कौन सा सही कथन है यही आपको बताना है। तो देखिए कह रहा है कि प्राइमरी मेमोरी का एक्सेस सेकेंडरी मेमोरी के एक्सेस टाइम से ज़्यादा होता है, तो ये हमारा गलत है। दूसरा कहना है समान संग्रहण क्षमता के लिए डी रैम और एस रैम की तुलना में सस्ती होती है, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारा केवल सेकंड सही है, पहला गलत है। ये हमारा D R D O C V R D E 2017 में वो क्वेश्चन था। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, depending on the access time what kind of memory is the fastest. उपागम समय के आधार पर किस प्रकार की स्मृति में यानी कि मेमोरी सबसे तेज है। ऑप्शन है रैम, कैसे, सीपीयू, रजिस्टर, रोम। तो उपागम समय के आधार पर जो मेमोरी सबसे तेज रहती है वह है कौन सा, सीपीयू रजिस्टर। ये हमारा इसरो आईपीआरसी में आया हुआ क्वेश्चन था। बयासी नंबर का क्वेश्चन है जो कि एच एन एल 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है कि flash memory is of the specific type. Flash memory एक विशिष्ट प्रकार का क्या है। तो देखिए जो फ्लैश मेमोरी होता है यह हमारा ई ई ई पी आर ओ एम रहता है।
तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, which of the following is used primarily for the cache storage. Cache memory के लिए मुख्य रूप से निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है DVD, D RAM, S RAM, Blu ray disc. तो देखिए कैचे मेमोरी के लिए जो मुख्य रूप से जिसका उपयोग किया जाता है वह हमारा रहता है एस रैम। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, in the context of S S H D memory what is the full form of S S H D. S S H D memory के संदर्भ में एस एस एच डी का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए एस एस एच डी का जो फुल फॉर्म होता है वह हमारा क्या रहता है, सॉलिड स्टेट हाइब्रिड ड्राइवर। तो यहाँ पे हमारा सॉलिड स्टेट हाइब्रिड ड्राइवर होता है, तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। पचासी नंबर क्वेश्चन है, which among the following describe ROM. निम्न में से कौन रोम का वर्णन करता है? ऑप्शन है read only memory, read once memory, read one read on memory, read other memory. तो रोम का जो फुल फॉर्म होता है ये होता है रीड ओनली मेमोरी। तो, तो यहाँ पे पचासी का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, read only memory. O N G C में आया हुआ क्वेश्चन था ये। छियासी नंबर क्वेश्चन है जो कि एम पी हाई कोर्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। The data that is processed will remain in the process. संसाधित प्रोसेस्ड होने वाला डेटा किस में रहता है? ऑप्शन सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट में, मेमोरी यूनिट में, रीड प्रोटेक्टेड यूनिट में, कंट्रोल यूनिट में। तो देखिए जो प्रोसेस्ड होने वाला जो डेटा रहता है ये हमारा किस में रहता है, मेमोरी यूनिट में रहता है, यानी कि स्मृति इकाई में रहता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। सतासी नंबर क्वेश्चन है, a C P U consist of three parts. एक सी पी यू के तीन भाग कौन से होते हैं? तो देखिए जो सी पी यू के तीन भाग होते हैं वह ए एल यू, कंट्रोल यूनिट और मेमोरी होते हैं। ये हमारा बी एल में आया हुआ क्वेश्चन था। अट्ठासी number question, which of the following is an example of high speed micro processor. कौन सा हाई स्पीड माइक्रो प्रोसेसर का एक एग्जाम्पल है आपको बताना है। तो देखिए इसका जो एग्जाम्पल होता है वो होता है पेंटियम। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ये हमारा D R D O G T R E दो हज़ार सत्रह में वो क्वेश्चन है। 89 नंबर क्वेश्चन है, which of the following statement about micro processor is not true. Micro processor के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है आपको बताना है। तो यहाँ पे कह रहा है कि पहला है कि यह उस कोड को परिभाषित करने की अनुमति देता है जिसे पुनः उपयोग किया जाता है और उसे वह विशिष्ट माइक्रो नाम दे सकता है। ये बिल्कुल सही है, यानी पहला सही है। दूसरा कह रहा है it allow to reuse and code by just writing the micro name only. यह केवल माइक्रो नाम लिखकर कोड को पुनः उपयोग करने की अनुमति देता है। ये बिल्कुल सही है। सी कह रहे हैं it replace micro calls before completion. ये बिल्कुल सही है कि यह संकलन से पहले माइक्रो कॉल्स को बदलता है। डी है कि इट रिड्यूस एग्जैक्टेबल फाइल, ये गलत है। तो यहाँ पे पूछा तो कौन सा कथन गलत है, तो यहाँ पे हमारा डी आंसर ही गलत है। और नब्बे नंबर क्वेश्चन है, UNIVAC and ENIAC Computer are example of the UNIVAC और एनिएक कंप्यूटर किसके उदाहरण है? ऑप्शन है प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर कंप्यूटिंग डिवाइस, द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटिंग डिवाइस, तृतीय पीढ़ी कंप्यूटिंग डिवाइस, चतुर्थ पीढ़ी कंप्यूटिंग डिवाइस। तो यूनिवैक और एनिएक जो कंप्यूटर उदाहरण है यह प्रथम पीढ़ी यानी कि फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटिंग डिवाइस है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट होगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया वो लोग वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.